महाराणा प्रताप जी के घोड़े के बारे में आप सब जानते होंगे, उसका नाम चेतक था, स्वामी भक्त चेतक। लेकिन क्या आप पृथ्वीराज चौहान जी के घोड़े का नाम जानते हैं? आज के वीडियो में ऐसे ही कुछ पृथ्वीराज चौहान से जुड़े हुए फैक्ट्स जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जय मां भवानी, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rathore reaction में। मैं राज बना हाजिर हूं आपके सामने फिर एक वीडियो लेकर, और आज का हमारा वीडियो है ये। वैसे तो पृथ्वीराज चौहान जी के बारे में आप सब जानते होंगे, लेकिन मैं आज कोशिश करूंगा कुछ ऐसे फैक्ट्स आपके सामने रखने की जिसके बारे में शायद आप लोगों को नहीं मालूम हो या कम मालूम हो, क्योंकि मुझे कई बार ऐसे सवाल आए हैं जिससे मुझे ऐसा लगा कि पृथ्वीराज चौहान जी के बारे में बहुत सारी चीजें लोग नहीं जानते हैं। तो चलिए इस वीडियो में उन्हीं के बारे में बात करते हैं। नॉर्मल बात आप सबको पता है कि पृथ्वीराज चौहान जी के पिता का नाम सोमेश्वर चौहान जी था और उनकी माता का नाम कर्पूरी देवी था। पृथ्वीराज चौहान जी जब ग्यारह वर्ष के थे तभी उनके पिता का देहांत हो गया और इस छोटी उम्र में उन्हें तथा उन पूरे राज्य को उनकी माता कर्पूरी देवी ने संभाला था। उनके पिता की मृत्यु के बाद उन्हें अजमेर की गद्दी तो मिली ही, लेकिन साथ ही उनके नाना ने उन्हें दिल्ली का राज सिंहासन भी दे दिया और इस तरीके से पृथ्वीराज चौहान अंतिम हिंदू सम्राट बने जिसने पूरे भारत पर एक छत्र राज किया। उनके दरबार में सोलह सामंत थे और सोलह के सोलह विश्वास पात्र थे, जिनमें उनके चाचा कान्ह चौहान, कायमासा, उनके परम मित्र चंद्रबरदाई और उनके साले चामुंड राय प्रमुख थे। महाराणा प्रताप जी के घोड़े के बारे में आप सब जानते होंगे, उसका नाम चेतक था, स्वामी भक्त चेतक। लेकिन क्या आप पृथ्वीराज चौहान जी के घोड़े के बारे में जानते हैं? शायद नहीं। पृथ्वीराज चौहान जी के घोड़े का नाम बादल था और वो भी चेतक की तरह ही स्वामी भक्त था। जिस तरीके से महाराणा प्रताप जी के एक घोड़ा होने के साथ साथ एक हाथी भी था, वो भी बहुत स्वामी भक्त था जिसका नाम राम प्रसाद था, वैसे ही पृथ्वीराज चौहान जी के भी एक हाथी था जिसका नाम श्रृंगार हार था। उन्हीं के साले चामुंड राय द्वारा उनके प्रिय हाथी श्रृंगार हार को मारा गया। वजह क्या थी नहीं पता, लेकिन पृथ्वीराज चौहान जी इस बात से बहुत गुस्सा हो गए थे और उन्होंने अपने साले से सारे शस्त्र छीन लिए थे।
पृथ्वीराज चौहान जी और चंद्रबरदाई की एक बात बहुत कॉमन थी कि उनका जन्म भी एक ही दिन हुआ था और उनकी मृत्यु भी एक ही दिन। है ना अजीब संयोग। पृथ्वीराज चौहान जी के विवाह को लेकर विद्वानों में मतभेद है। कई लोग उनकी ग्यारह रानियां मानते हैं तो कई पांच, लेकिन मुख्य रूप से दो रानियों का जिक्र आता है, जिसमें एक रानी वो जिससे पृथ्वीराज चौहान जी ने सबसे पहला विवाह किया था, वो थी मंडोर के नाहरदेव पड़िहार की पुत्री जामवती, और एक जिससे पृथ्वीराज चौहान जी ने सबसे लास्ट में विवाह किया था संयोगिता, जिसके बारे में आप सब जानते होंगे। अगर आपको पृथ्वीराज चौहान और संयोगिता के विवाह का पूर्ण विवरण जानना है विस्तार से, तो एक वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां जाकर आप आराम से उस वीडियो को देख सकते हैं। गजनी के शासक मोहम्मद गोरी को पृथ्वीराज चौहान ने 16 बार युद्ध में पराजित किया था और हर बार मोहम्मद गोरी उनके पैरों में गिरकर अपने प्राणों की क्षमा मांगता और पृथ्वीराज चौहान उसे क्षमा कर देते। कई लोग इस बात को पृथ्वीराज चौहान की बेवकूफी मानते हैं कि इतनी बार भी किसी को माफ नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर पृथ्वीराज चौहान उसे माफ नहीं करते और पहली ही बार में मार डालते तो फिर राजपूतों का एक गुण जिसे कहते हैं शरणागत में आई हुई की रक्षा करना, वो पृथ्वीराज चौहान से छूट जाता और पृथ्वीराज चौहान एक पूर्ण राजपूत धर्म को पालन करने वाले, एक हिंदू धर्म को पालन करने वाले राजा थे और वो भला ऐसा कैसे कर सकते थे। इसलिए मोहम्मद गोरी को माफ करना उनकी बेवकूफी नहीं बल्कि उनकी उदारता थी। पृथ्वीराज चौहान जी की समाधि कई वर्षों तक गजनी में अपमानित होती रही, जिसे शेर सिंह जी राणा ने वहां से मुक्त करवाया और यहां लाकर अग्नि को समर्पित किया। पूरे राजपूत समाज पर शेर सिंह जी राणा का यह उपकार रहेगा और इसे कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। और सबसे लास्ट फैक्ट जो कि मैं बोनस में बता रहा हूं आपको, अब जल्दी ही पृथ्वीराज चौहान जी के ऊपर एक फिल्म बन रही है जिसके अंदर अक्षय कुमार पृथ्वीराज चौहान जी का रोल निभाएंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये फिल्म इतनी अच्छी होगी कि पृथ्वीराज चौहान जी का जो इतिहास आज लोग भूल चुके हैं उनके हृदय पटल पर फिर से वो उजागर होगा। ये था मेरा वीडियो। अगर आप लोगों को पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को अपने हर दोस्त तक पहुंचाएं और अगर आप चाहते हैं कि मैं इस तरीके के और वीडियो बनाऊं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम का यूजर नेम है, आप यहां पर जाइए और मुझे मैसेज जरूर कीजिए। धन्यवाद।